तो दोस्तों मैं अभी आपको जादू दिखाने वाला है। जैसे मैं इसको क्लिक करूँगा, हमारा ये ये टेबल यहाँ पर पूरा, ये देखिए, जैसे मैं क्लिक किया एक मिनट में बन गया। और जैसे मैं इसको क्लिक किया ये डिलीट हो गया। ये जैसे मैं क्लिक किया ये पूरा डेटा यहाँ से पूरा Pivot Table पूरा बन के आ गया। और जैसे मैं इसको क्लिक किया पूरा ख़त्म हो गया। मतलब आप एक सिर्फ और सिर्फ एक सेकंड में, एक सेकंड में इतना बड़ा डाटा है आपके पास, जितना भी बड़ा डाटा रहे आप उसका पूरा समरी, सेल, पूरा डिटेल निकाल सकते हैं सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक से। तो दोस्तों प्लीज़ लाइव वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। अब जैसे मैं यहाँ पर क्या है, अप्रैल का डाटा, ये देखिए यहाँ पर क्या है, 74 है लास्ट में ना। अब जैसे मैं यहाँ पर एक चीज एक कम कर देता हूँ, जैसे जैसे मैं यहाँ 78 है तो यहाँ 77 करूँगा तो वहाँ भी कम आना चाहिए। यहाँ 77 कर दिया और यहाँ 74 है तो 73 आ, आ जाएगा। अभी मैं डिलीट कर दिया, फिर से ले आए, ये देखिए 73 आ गया, एक कम किया तो। अब इसको बनाया कैसा हूँ देखते जाइए। पूरा 24 घंटा का काम आप सिर्फ और सिर्फ एक सेकेंड में कर सकते। सबसे पहले मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, यहाँ पर डोंट सेव, और यहाँ पर एक नया सीट ले लेता हूँ, इसको डोंट सेव कर दिया। और मैं यहाँ पर से फिर से उसको कि मैं क्या किया हूँ, इस पूरे डेटा को सेलेक्ट कर लिया हूँ। पूरा डेटा को सेलेक्ट कर लिया हूँ तो उसके बाद मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल टी बटन दबाऊँगा। कंट्रोल टी बटन दबाने से मैंने ऑलरेडी इसको कर लिया था इसलिए नहीं आ रहा है। आपके में एक पॉपअप आ जाएगा, माई टेबल इज़ हेडर करके ओके कर देंगे। ठीक है, माई टेबल इज़ हेडर करके ओके। उसके बाद क्या करना है, आपको एक छोटा सा मैक्रो रिकॉर्ड करना है। व्यू में जाएंगे, यहाँ व्यू में जाने के बाद आप मैक्रोस में जाएंगे, मैक्रोस में जाने के बाद रिकॉर्ड मैक्रो आएंगे। अब यहाँ पर कोई नाम दे सकते हैं या तो फिर वन ही रहने दीजिए, तो मैं वन ही रखता हूँ और ओके कर देता हूँ। अब मेरा मैक्रो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया। अब मैं क्या करूँगा, पूरा डेटा को सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद इंसर्ट में जाऊँगा। इंसर्ट में जाने के बाद Pivot Table में जाऊँगा। Pivot Table में जाने के बाद यहाँ पर बोल रहा है, यहाँ पर टेबल रेंज, टेबल रेंज क्या था, हम टेबल में कन्वर्ट कर लिए थे इसलिए यहाँ पर टेबल वन आ रहा है। अब यहाँ पर न्यू वर्कशीट नहीं लेना है, आपको एग्जिस्टिंग लेना है। यहाँ पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आकर के आप कोई भी एक लोकेशन दे सकते हैं। तो मैं इस लोकेशन में करूँगा तो यहाँ पर आ गया, यहाँ पर देख सकते हैं इस लोकेशन में जाके Pivot Table इंसर्ट हो जाएगा। तो ओके कर दिया। अब मेरा Pivot Table को मैं इधर से देख लेता हूँ, यहाँ पर आ गया। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर डेट ले लेता हूँ, डेट को ले लिया और अपना ग्रॉस टोटल को ले लिया। ठीक है, यहाँ पर इस तरह से आ गया। अब इस तरह से आने के बाद यहाँ पर आकर के मैं अपने माउस से राइट क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ग्रुप्स ऑप्शन है, ग्रुप ऑप्शन में जाऊँगा तो यहाँ पर इस तरह से पॉपअप खुल गया। अब यहाँ पर क्या है, मंथ, क्वार्टर्स ईयर आ रहा है। तो मैं क्या करूँगा, क्वार्टर नहीं चाहिए मेरे को, मंथ ईयर चाहिए, तो उसको क्लिक कर दूंगा तो वो हट जाएगा और ओके कर दूंगा। इस तरह ओके करूंगा तो इस तरह से सीट आ जाएगा। अब मेरा क्या है, मंथ यहाँ पर पूरा क्या दिख रहा है, मंथ दिख रहा है। यहाँ पर जो टोटल है, जो सेल हुआ है उसका टो, टोटल अमाउंट है और यहाँ पर ईयर है। तो मैं चाहता हूँ ईयर यहाँ पर आ जाए, तो क्या करूँगा इसके लिए सबसे पहले मैं कहाँ जाऊँगा, तो यहाँ डिज़ाइन होगा। डिज़ाइन, तो सबसे पहले हम डिज़ाइन में जाएंगे। डिज़ाइन में जाने के बाद हमको क्या है, यहाँ पर एक रिपोर्ट लेआउट है, रिपोर्ट लेआउट को क्लिक कर देंगे। एरो है यहाँ पर, इस एरो को क्लिक करेंगे तो इस तरह से पॉपअप खुल जाएगा। तो शो इन टेबुलर फॉर्म में करके है, उसको क्लिक कर देंगे। ये तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर आ गया, हमारा ईयर यहाँ पर आ गया, डेट यहाँ पर आ गया, टोटल यहाँ पर आ गया। फिर से डिज़ाइन में जाएंगे। अब हम चाहते हैं ये दोनों के बीच में 19 और 20 के बीच में एक कॉलम इंसर्ट हो जाए, अलग अलग डिवाइड कर दे। तो यहाँ पर हम शो ब्लैंक रोस में जाएंगे। ब्लैंक रोस में जाके insert blank line after each item, तो यहाँ ओके कर दूंगा। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक ब्लैंक हो गया। तो दोस्तों ये तो हो गया। अब मैं क्या करूँगा, इस पूरा को, ये हमारा एक्चुअल डाटा है, ये हमारा एक्चुअल डाटा। अब इसको मैं कॉपी कर दूंगा क्योंकि हमको सेल करना है, रनिंग सेल करना है, परसेंटेज ऑफ सेल करना है। तो इसी को मैं कॉपी कर दूंगा, इस तरह से कॉपी करके यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूंगा। तो एक बार यहाँ पर कॉपी कर लिए हम यहाँ पर, और इसी तरह हम चार चार बार कॉपी कर लेंगे। तीसरा इसको एडजस्ट कर लेते हैं थोड़ा सा, और यहाँ पर हम पांचवा, इस तरह से पांचवा कर लिए। ये देखिए ये हो गया, पांच बार कॉपी हो गया। अब देखते हैं इधर से पहला वाला हमारा एक्यूरेट है, दूसरा ठीक है, दूसरा हमारा क्या है, रनिंग सेल है, रनिंग सेल, रनिंग सेल। और तीसरा वाला क्या है हमारा, यहाँ पर सेल चेंज लिख देंगे, सेल चेंज, और यहाँ पर परसेंटेज सेल। ठीक है। अब क्या करेंगे हम, हमारा ये वाला तो क्लियर हो गया, पहला वाला क्लियर हो गया। दूसरा वाला को हम यहाँ पर आकर के रनिंग सेल में राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे सो वैल्यू सेल्स में जाएंगे। उसके बाद क्या है, यहाँ पर आपका रनिंग सेल है, तो यहाँ पर ये देखिए रनिंग टोटल, तो इसको ओके कर देंगे। अब यहाँ पर डेट आ रहा है, डेट आ रहा है, ईयर आ रहा है, तो हमको डेट को सेलेक्ट करना है और ओके कर देना है। तो ये हो गया हमारा रनिंग सेल। उसी तरह हमारा सेल चेंज है, सेल चेंज है तो यहाँ पर आकर के राइट क्लिक करेंगे, शो वैल्यू एस में जाएंगे, उसके बाद हमारा क्या है, डिफरेंस फॉर्म है, डिफरेंस फॉर्म को ओके कर देंगे। यहाँ पर यह डे ऊपर में डेट आ रहा है। अब बेस आइटम में क्या है, यहाँ प्रीवियस कर देंगे, प्रीवियस करके ओके कर देंगे, तो ये हमारा सेल चेंज हो गया। अब ये हो गया हमारा परसेंटेज सेल, परसेंटेज सेल हो गया तो यहाँ पर फिर से सो एस वैल्यूज़ में आएंगे, परसेंट डिफरेंट फॉर्म करके है यहाँ पर, उसको ओके कर देंगे और ये इसमें नीचे बेस आइटम में प्रीवियस कर देंगे और ओके कर देंगे, तो ये हमारा परसेंटेज सेल हो गया। ये देखिए इसमें माइनस बाईस परसेंट कम हुआ है, इसमें प्लस हुआ है, इस महीने ठीक अच्छा बिका है तो इसमें सबसे कम बिका इसलिए माइनस वन आ रहा है, माइनस फोर्टी वन इसमें अक्टूबर में सही बिका है तो इसलिए इसमें यही आ रहा है। अब तो दोस्तों हमारा ये पूरा बन गया, हमारा पूरा एक। अब हम क्या करेंगे, इसके बाद हम इंसर्ट में जाएंगे। इंसर्ट में जाने के बाद हमको क्या है मिलेगा, यहाँ पर स्लाइसर मिलेगा। स्लाइसर मिलेगा तो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है क्या क्या स्लाइसर में क्या क्या चाहिए, तो एक पर्टिकुलर पार्टी नेम चाहिए यहाँ पर पर्टिकुलर, और एक हमारे हमको क्या चाहिए, आइटम चाहिए। आइटम का तो हम आपको जैसे ओके कर दूंगा तो यहाँ पर दो हमको स्लाइसर मिल गया। ये स्लाइसर को हम छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, जैसे मैं इसको यहाँ पर इतना छोटा कर लेता हूँ, ज़्यादा ही छोटा हो गया, यहाँ पर इतना कर लेता हूँ और इसको ऊपर से इतना कर लेता हूँ और इसको मैं यहाँ पर रख देता हूँ। इसी तरह इसको भी वैसी कर लेता हूँ। मैं यहाँ क्या करूँगा, इस तरह से इसमें आया और यहाँ पर छोटा करके, ये भी ज़्यादा छोटा हो गया, इस तरह से यहाँ पर इसको मैं रख दूँगा। अब दोस्तों हम देखेंगे जैसे इसको क्लिक किए हैं, अब इसमें राइट क्लिक जैसे करेंगे तो रिपोर्ट कनेक्शन में जाना पड़ेगा। रिपोर्ट कनेक्शन में इसलिए जाएंगे ताकि हमारा एक ही में चेक है तो सभी में चेक कर देना है, तो सभी में लिंक हो जाएगा जितना भी है, और ओके कर दूंगा। सेम इसमें भी ऐसे आकर के राइट क्लिक करूँगा, रिपोर्ट कनेक्शन में जाऊँगा, सभी चेक को ओके कर दूंगा और ओके कर दूंगा। अब देखिए कोई जैसे मैं पार्टी वाइज किसी का आइटम को देखना चाहता हूँ तो जैसे मैं एक में इंटरप्राइजेस करूँगा तो उसी बस का आएगा। ये देखिए पूरा उसी बस का पूरा डाटा आएगा। हम यहाँ पर लेके आ जाते हैं, यहाँ पर दिख रहा है। अगर मैं डीएस स्टील करूँगा, डीएस का पूरा सेल फॉर्म आ गया, दीपक का आ जाएगा, एनर्जी का आ जाएगा। उसी तरह हम चाहते हैं इसमें आइटम वाइज देखें तो कितना कीबोर्ड का है तो कीबोर्ड का आइटम पूरा दिखा देगा यहाँ पर, ये देखिए पूरा। और इसी तरह कंप्यूटर का करेंगे तो कंप्यूटर का दिखा देगा, डेस्कटॉप का करेंगे डेस्कटॉप का दिखा देगा, मोबाइल का करेंगे तो मोबाइल का, चार्जर का करेंगे तो इस तरह से पूरा सभी दिखा देगा यहाँ पर हम। तो दोस्तों अब ये तो हो गया हमारा वीडियो। अब हम क्या करेंगे, जो मैक्रो रिकॉर्ड कर रहे थे उस व्यू में जा कर के उस मैक्रो को यहाँ से स्टॉप कर देना है। यहाँ से स्टॉप करने के बाद हम क्या करेंगे, एक छोटा सा इंसर्ट बटन करेंगे यहाँ पर करके, यहाँ पर एक शेप ले लेंगे इस तरह से, और यहाँ पर छोटा सा एक शेप ले लेंगे और इसमें अच्छा सा कलर कलर दे देंगे यहाँ पर से जा कर के इस तरह से कोई अब यहाँ पर आ करके राइट क्लिक करके एडिट कर देंगे, यहाँ पर M I S लिख देंगे, ठीक है। M I S लिखने के बाद यहाँ राइट क्लिक करेंगे और यहाँ जो हम मैक्रो रिकॉर्ड किए थे एस I N macro वो है, यहाँ पर ओके करके ओके कर देंगे। अब जैसे हम क्लिक करेंगे हमारा M I S का आ जाएगा। तो अब हम अपने M I S को हटाना है तो कैसे करेंगे, जितना भी है अब क्या करेंगे, एक छोटा सा मैक्रो और रिकॉर्ड करेंगे इसको हटाने के लिए। व्यू में जाएंगे, यहाँ डिल, यहाँ पर मैक्रोस है उसमें रिकॉर्ड मैक्रो में जाएंगे, मैक्रो टू है तो ओके कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको पूरा सेलेक्ट करके इधर से इधर तक यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ डिलीट कर देंगे। हमारा दो स्लाइसर बच गया, इसको भी डिलीट कर देंगे, यहाँ पर भी डिलीट कर देंगे और हम व्यू में जा कर के अपना मैक्रो स्टॉप कर देंगे। अब यहाँ पर इसी तरह जैसे करेंगे, देखिए ऑटोमेटिकली एक हमारा स्लाइसर बन गया। ये देखिए ऑटोमेटिक एक, एक, एक क्लिक से ही बन गया है। देखिए अब इसी तरह हम क्या करते हैं, यहाँ पर जा कर के एक और क्या करते हैं, कॉपी कर लेते हैं और कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर लेते हैं इस तरह से। और इसको लिख देते हैं एडिट करके हम यहाँ पर, या तो फिर यहीं से एक नया इंसर्ट कर लेते हैं। यहाँ पर गए, शेप गए, शेप में जाने के बाद यहाँ पर जा कर के एक अच्छा सा शेप ले लिए और इसको चेंज करके यहाँ राइट क्लिक करके एडिट टेक्स्ट में डिलीट कर दिए, डिलीट, ठीक है। और इसको थोड़ा सा छोटा कर देंगे तो हमारा आ जाएगा। ये देखिए अब यहाँ राइट क्लिक करके एसाइजन मैक्रो कर देंगे और हम मैक्रो टू जो हम रिकॉर्ड किए थे ओके कर देंगे और यहाँ पर हम करेंगे तो वो पूरा डिलीट हो जाएगा। ये देखिए पूरा डिलीट हो गया यहाँ से। और फिर से M I S करेंगे तो हमारा यहाँ पर आकर के फिर से सिर्फ और सिर्फ एक सेकेंड में आ जाएगा। अभी कहीं कुछ हम गलती कर दिए इस बार इसलिए वैसा हो आ रहा है, लेकिन बाकी तो हमारा पूरा डाटा सही है। और अगर आप डेटा, डेटा चेक करना चाहते हैं कि देखिए यहाँ, यहाँ पर देखिए पंद्रह छब्बीस अट्ठारह चौहत्तर, लास्ट में चौहत्तर है तो, और यहाँ पर ये कि इसका है अप्रैल मंथ का है, तो हम अप्रैल मंथ के टोटल में एक कम कर देते हैं तो वहाँ पर भी कम हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं, सेवेंटी एट है तो मैं यहाँ पर सेवेंटी सेवन कर देता हूँ, ठीक है, सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन यहाँ किया और यहाँ पर सेवेंटी फोर है तो इस बार सेवेंटी थ्री आ जाएगा, तो मैं डिलीट कर देता हूँ ऐसे। अब क्या करता है, M I S को क्लिक करूँगा तो सेवेंटी थ्री आना चाहिए। ये देखिए अब देखते हैं हम सेवेंटी थ्री, ये देखिए तो यहाँ ऑटो चेंज हो रहा है, ऑटो रिफ्रेश हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो please like subscribe and share जरूर करें। Thank you.